हम दोनों के धक्का देने में ऐसा क्या अंतर था कि ये पूरी तरह से गिर गई और मुझे कुछ नहीं हुआ इन दो बॉल से समझते हैं इन दो बॉल को साथ में गिराने पर जमीन से कोलिजन होते ही बड़े वाले बॉल को एक मोमेंटम मिलेगा क्योंकि हर सिस्टम की तरह इस सिस्टम का भी मोमेंटम कंजर्व रहने के लिए बड़ी बॉल छोटी बॉल को तेजी से धक्का देगी ऐसा इसलिए क्योंकि बड़े बॉल का मास जादा है जिसकी वज़े से छोटे बॉल का वेलॉसिटी जादा होगा तभी दोरों मोमेंटम बराबर हो पाएगा और यही कारेड है कि छोटी बॉल बड़ी बॉल पर जादा मोमेंटम ट्रांसफर नहीं कर पाएगी नीचे होने प